भोजपुरी सुपरस्टार PAWANSINGH और KHESARILALYADAV, इन दोनों का गाना, जी हाँ, सावन के बोलबम का गाना रिलीज़ तो हो चुका है। और अब आपको बता दें कि इन दोनों में एक होड़ लग चुकी है। खेसारी का अब तक छः से सात गाना निकल चुका है और वहीं PAWANSINGH का तीन गाना निकला हुआ है। तो आपको व्यूज़ वाइज भी बता देते हैं और गाना वाइज भी बता देते हैं कि भाई कौन है सावन का बादशाह। जी हाँ, आधा सावन तो बीत चुका है, आधा अभी बाकी है। आधे सावन का बादशाह कौन है और अभी 15 दिन और बाकी हैं, तो आप समझ सकते हैं कि और गाने लोगों के आएंगे। कम से कम खेसारी की तो लगता है 10 से 12 गाने आएंगे ही आएंगे, क्योंकि रोज़ वो एक से दो, दो से तीन गाने रिलीज़ ही कर रहे हैं। किसी किसी दिन तो वो लगातार गाने दो दो तीन तीन गाने रिलीज़ हो जा रहे हैं। आज उनका एक वीडियो सॉन्ग भी रिलीज़ हुआ। उसके पहले हम आपसे बातें करेंगे कि किस तरह तीन ही गाने रिलीज़ करके, बोलबम के सिर्फ तीन गाने रिलीज़ करके PAWANSINGH खेसारी के हर गानों पर भारी हैं। जी हाँ, PAWANSINGH का एक गाना महादेव का दीवाना हूँ तेरह मिलियन व्यूज़ क्रॉस कर चुका है। जी हाँ, तेरह, यानी कि उसे एक करोड़ तीस लाख लोगों ने देख लिया है। तेरह मिलियन व्यूज़ क्रॉस कर चुका है और ये बात बड़े ही अचंभे की भी है। साथ ही साथ पवन का एक गाना आई जलधारी करे 3.2 मिलियन व्यूज़ क्रॉस कर चुका है और पवन संगे जलधारी करे, यानी कि ये PAWANSINGH का तीसरा सॉन्ग है। आई जलधारी करे 3.2 मिलियन दूसरा सॉन्ग है और पवन संगे जलधारी करे ये तीसरा सॉन्ग है जो चार दिन पहले रिलीज़ हुआ था और आई जलधारी करे एक हफ्ते पहले रिलीज़ किया गया था। अब आपको ये बता दें कि पवन संग जलधारी करे गाना साढ़े सात लाख के करीब पहुंच चुका है, तो वहीं पे आई जलधारी करे गाना three point two million views के साथ आगे बढ़ रहा है। तो इस तरह से आप देखेंगे कि महज पवन के तीन ही गानों ने काफ़ी कहर बरपाया है। उसमें से महादेव का दीवाना तो सबसे आगे चल रहा है। अब तक जितने भी गाने रिलीज़ हुए हैं, चाहे वो खेसारी के हों, चाहे वो रितेश के हों, या फिर चाहे वो प्रवेश लाल यादव के हों। जी हाँ, आप लोगों को नहीं पता है, लेकिन प्रवेश लाल यादव का भी एक भोलेनाथ का यानी बोलबम का गाना आया हुआ है, लेकिन इन सब में सबसे आगे चल रहे हैं PAWANSINGH। तो आपको बताते हैं, पोला संख करके KHESARILALYADAV का एक गाना निकला है, पाँच दिन पहले इसका ऑडियो रिलीज़ हुआ है और व्यूज़ हैं 1.2 मिलियन। खेसारी जलधारी करेगा, जी हाँ, ये गाना KHESARILALYADAV ने तकरीबन तीन हफ्ते पहले निकाला था और ये फौजी भाइयों को ध्यान में रख के गाना बनाया गया था। इसका व्यूज़ है 4.4 मिलियन। और अब आगे बढ़ते हैं, खेसारी का जो सबसे हिट गाना चल रहा है वो है भतीजवा के माई देवघर जाई, वो 7.2 टू मिलियन व्यूज़ के साथ आगे बढ़ रहा है और बोरहवा से दिलवा लगौलू 1.2 मिलियन व्यूज़ के साथ आगे बढ़ रहा है। चार दिन हुए अभी रिलीज़ हुए। पंडित जी पर फेकली 1.1 मिलियन व्यूज़ के साथ और मुस्कुराइए आप देवघर में हैं, जो इस वक्त यूट्यूब पे 21 नंबर पर ट्रेंड कर रहा है और दो दिन हो चुके हैं और इसके व्यूज़ है छः लाख इक्कीस हज़ार। और जो कि सबसे कंट्रोवर्शियल गाना रहा खेसारी का, जिस पे काफ़ी खेसारी की क्रिटिसाइज़ भी की गई। लोगों ने कहा कि इस तरह के गाने खेसारी न निकालें और इससे हिंदू भावनाएं आहत होती हैं। भोले बाबा खेले पबजी जो है 4.5 मिलियन व्यूज़ के साथ आगे बढ़ रहा है। तो आप देख लीजिए कि KHESARILALYADAV के अगर सारे व्यूज़ को टोटल करेंगे तो 19 मिलियन व्यूज़ आता है और सिर्फ PAWANSINGH के तीन गानों को करेंगे तो 18.5 मिलियन व्यूज़ आता है, यानी कि 5 लाख व्यूज़ ही कम है खेसारी से PAWANSINGH। लेकिन लेकिन यहाँ पर देखने की बात है कि खेसारी का सात गाना बोल बम का रिलीज़ हुआ है और PAWANSINGH का सिर्फ तीन गाना रिलीज़ हुआ है, जिसमें से PAWANSINGH का सिर्फ एक ही video song audio video release हुआ है। अगर उसके ऑडियो के व्यूज़ को भी मिला लो तो वो खेसारी के सारे व्यूज़ पर भारी पड़ेगा। यानी कि आप ये कह सकते हैं इन पंद्रह दिनों में अगर किसी ने बाजी मारी है तो वो कोई और नहीं, भोजपुरी पावर स्टार PAWANSINGH है। KHESARILALYADAV उनसे बस थोड़ा ही पीछे हैं। जी हाँ, खेसारी अगर थोड़े बहुत अगर गाने लेकर आ गए और बहुत बेहतरीन गाने लेकर आए तो हो सकता है कि खेसारी नंबर वन हो जाए, लेकिन फ़िलहाल PAWANSINGH ने बाजी मारी हुई है। फिर चाहे वो अरविंद अकेला कल्लू हों और या फिर RITESHPANDEY हों या फिर आपको हमने कहा प्रवेश लाल यादव हैं, सभी इस वक्त बहुत पीछे चल रहे हैं और व्यूज़ वाइज भी सभी के व्यूज़ बहुत ही ऐसे व्यूज़ आ रहे हैं जिसकी एक्सपेक्टेशन नहीं थी। आप ये कह सकते हैं कि एक्सपेक्टेशन खासकर तो RITESHPANDEY से, RITESHPANDEY के लिए लगा था कि उनके गाने हमेशा बहुत ही बेहतरीन आते हैं। PAWANSINGH के बाद भोजपुरी इंडस्ट्री में किसी को अगर सुरीला कहा जाता है तो RITESHPANDEY को, तो लेकिन उनके गानों में भी इस बार जान नज़र नहीं आ रही है। सिर्फ लगता है महादेव का दीवाना ने अकेले ही ठान लिया है कि वो सबकी छुट्टी कर कर रहेगा। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें।